कि अग्जेक्टली का बताने वाले रहा है तो एक्जेक्टली का बताने वाले रहे हैं 23 दिसंबर सनिवार को अठारवा वोश्वरी फिल्म वाट संपन्ड होने जा रहा है अथरवा कॉलिज मलाड बेज़ती है जैसे कि आप लोग को पता है आप लोग के माध्यम से ही पुरे देश में पुरे दुनिया में भोश्वरी फिल्म आवाट्स के माध्यम से आपके माध्यम से लोगों तक ये चीजे पहुंची है दोजार पांच में प्रथम भोश्पुरी फिल्म वाट्स के अस्थापना की गई थी दिलीब साहब साहरा बानु जी गोविंदा जी कुमकु जी इनके करकमलो दौरा जो लेम जलाया गया था आज वो जलता आ रहा है आज तक जो अठारा वर्स पूड करने जा रहा है 23 दिसं करता है आजकों वी से कौनफॉर्ण लोग है और गेस्ट में इस बात आए और जग कमिटी एक हमारी है पांच लोगों की जिसका चेर्मेन मैं हूं और हमारी कमिटी है सभी लोग मिलके काम करते हैं और रहाग गेस्ट की बात मैं हमेशा आपने देखा है कि हिंदी करते हैं तब ही बड़ी होगी हम अधर लोगों को साथ जुलेंगे रोगी नहीं उपाएगी तो मैं फोकस करता हूं कि अपने इंडस्ट्री लोग ही उपस्तीट रहें सारे लोग उपस्तिट रहते हैं और सबट करते हैं कि इन-के कैडिगिरीं में कितना उजल चाहीं में एक्टर मेल, एक्टर फिमेल, नगेटू, सपोर्टिंग, इस तरह से कोरियोग्राफ़र, नवयोदीत कलाकार, शिंगिंग मेल, शिंगिंग फिमेल, इस तरह से 26 कटिगरी है. जब हमने 2005 में इसकी सुरुवात की, आज भी उस मंजर उस पल को लोग याद करते हैं, जैसे कभी रंजन जी ने वही बात कर रहे थे, कि वो 18 साल पहले जो 2005 में जो उतर भारती समाज के वो इपी बिहार के लोग, दिलीब साहिब, साहरावानोजी, बविंदा जी, ये लोग ऐसा महारमन बैठती की तरह बैठे रहे, हचारू की तादार में दितनी दूर नजर जाती थी, गोरेद्रावाई स्पोर्ट्स क्लड़ में, लोग नजर ही आते थे, ये सिल्षला काफी दसो साल तक चलता रहा, जब हम ग्राउंड में करते थे, रहा उतार चड़ाव की बात, इंडस्ट्री में न तो एक चैनल था, न तो कोई बहुत सारी बाते हैं, जो उत्तर प्रदेश विहार से बिलॉंग करते थे, वो लोग इस भासा को सपोर्ट करते थे, पेपरों में च्छापते थे, जरूर, कोसिस करते थे, जितनी उनकी चलती थी, मैंने उतार देखा है, तो मीडिया के लोग बड़ा सहयोग रहा जो नार्थ इंडिया के लोग थे, हमने देखा मराठी जी, मराठी, गुजराती और सब पंजाबी, सारी चैनलों ने, जी नियो जासता है, वो सारे चैनलों ने कई वरसों तक बड़ा सपोर्ट किया, और आप देख रहेंगा हमार इंडस्ट्री लोग में वो दौर देखा, 2005 में किस तरह से कलाकार अपनी संगर्स करके चीजों को आगे बढ़ाने के प्रयास में लगे थे, आज हमारे कलाकार दूसरों की मदद कर रहे हैं, तन मन धन तीनों से, बड़ा खुशी होता है, और उतार चड़ाओ की बात रही, एक बार आंधी आई, इसके बाद भी हमने आप लोग की ब्लेसिंग से एक महिने के बाद सेम डेट में किया, एक बार बरसात आई, तब भी हमने एक महिने के सेम डेट में किया, पीछे नहीं मुड़ा, हमारे पास स्पॉंसर थे या नहीं थे, इसके बावजुद भी हमने क कि बोश्पुरी फिल्म इंडस्ट्री की सम्मान को बरकरार रख सकूँ और आप लोग एक ब्लेसिंग से वो बरकरार आस्तर है एक बार कहीं कहीं पोलिटिकल सिकार भी उत्तर भारती उस समय भी कि बहुत बड़ी तुफान थी पुरे प्रदेश में उस समय लोग सोच नहीं सकते थे देश का हो मिनिस्टर शरी प्रकाज आश्वाल जी थे और कैबिनेंट मंतर सुबोत कान सहाई जी थे लोग करते थे विनों करोगे कैसे लेकिन प्रभू की कृपा थी बहुत सांदा तरी सब्सक्राइब करते हैं कि अपका सवाल जो है मैं किसी पर प्रत्किया नहीं देना चाहूंगो बड़ हमने हमेशा प्रयाज किया कि अपनी गरिमा अपनी भासा अपनी फिल्म इंडस्ट्री की गरिमा को बरकरार रखों बहुत बड़े-बड़े अमाउंट बहुत बड़े-बड़े लालच हमारे पास आए सब को पता है अब नाम नहीं ले सकते सार्जुनल गूप से लेकिन इंडस्ट्री की लोगों सब को पता है लेकिन इस अवाड क चाहे मेरा खुद का फिल्म हो, चाहे मेरा वेटा क्योंने हीरो हो, तो अगर वो क्राइटेरिया में है, रेस में है, रेस में जीतता है तो पाएगा, नहीं है तो नहीं पाएगा, किसी लालत से, किसी दौलत से, या किसी प्रकार से इस चीज को कोई खरीद नहीं पाया, तभी आज 18 वर्स पूड कर पाया हूँ यह मैं समझता हो कि मेरा मंच नहीं है यह सब पूरे समाज का मंच है और गाठ दारा स्थापित मंच है ऐसा मेरा अपना मानना है और बुरे जुरे परिस्तितियों भी सफल होते क्यों होते कहिन कहीं स्वर के पिपाएं सवाल यह हैं कि जब जादा तर फिल्में यूपी में शूट हो रही है आज की तारीक में जादा तर लोग यूपी में रह रहे हैं और गवर्मनेट शाय जुद्धर की सुधाएं दे रही हैं ऐसे भी से वाट शोको उतर प्रदेश के अभिलार में ना करके आप मुंबई क्य ग्लेमर की दुनिया है और सुरूस यहां करते एक साल में 2013 में उत्तर प्रदेश की राधानी लखनों में किया था और उसके बाद सब शीडी भी पास कराने में बड़ा स्रेर रहा है हमारा तो 2016 में मिला सारे लोग थे रवी जी कुनाल जी सुरेंदपाल जी सबमावना जी दिनेश लाल जी रानी चेटर जी हमनोज सारे लोगों के मवजुद्गी में हमने सब्चेडी डिकलियर करवाय था तीस लाग रुपे 2013 में जो इंप्लीमेंट हुआ 2016 में पहली बार वो भी स्रे कहिन कहीं अवाड को जाता है और अच्छा है उत्तरदे सरकास सब्चेडी द सब्सक्राइब करता हूं कि उनकी आत्मा को इस्वर सांधि प्रदान करें उनके परिवार को इस गड़ी में छंता दें उनको दुख में मैं इस्वर से ही प्रात्ना करूंगा और उनको नमन करता हूं रहा सवाल ब्रिजेज जी का जो योगदान है बहुत बड़ा योगदान है बोचपरी फिल्म इंडस्टी के लिए उनकी कमी हमें बहुत महसूस होगी एक हपता पहले भी हमने बात करने कोशिस किया था लेकिन बात नहीं उपाई थी दुर्वागवस और उनकी कमी के तो को सब्सक्राइब करेंगे जैसे कि सर ने बोला कि नीव कबर्स को मौका मिलता है तो यह बात बिल्कुस सथ्य है लिकॉज अफ मैं भी जब इस्टिम आई थी तो सबसे पहरा मौका सर ने लिया तो मुझे परफॉर्म करने का और मैंने परफॉर्म किया भी और सभी को पसंद सब्सक्राइब करेंगे जो भी यहां पर जितने भी शब्द बोले गया है संत्य है और जिसको भी अपना जीवन में को प्रयास करना तो यहां पर जरूर आए और आपको मुकाम जरूर हुए तो मुझे अच्छा लगता है लेकिन अजिसा वह बहुत अधूर क्लाकारों के लिए परिच्छा और मुझे ऐसा लगता है इसे वाड में आने के बात मैं उस पर इच्छागा एक्जाम दे रहा हूँ जो कि मुझे रिजल्ट मिलेगा और आप लोग देते हैं रिजल्ट और खुशियां मिलती है कि इस एवाड को फिर एक साल हम उसी तरह मेहनद से इस एवाड के लिए तैयारी करते हैं क्या खरो अच्छागे लेगा है कोई नहीं कोई जो बोलो तुमरा आवाज है सबसे पहले नमस्कार प्रनाम मैं हूँ अपसरा कशियप और सभी बोश्पूरी तरशकों को मेरी तरफ से प्रनाम इस एवाड शो में मेरा ये फर्स टाइम है और मैं विनूट सर को थैंक यू ब में बीजी थी तो अगें अगें आई सब्सक्राइब कर्फोर्मने के लिए अच्छे काम करने के लिए और जो महनत करने के लिए और हमारे कोरिग्राफर से खोर्वे सर को संजेर कोर्वे सर को भी थैंक यू बोलना चाहूंगी बिकुस इनलों मुझे हमेशा से डांस के लिए कुछ आउट ओबॉक्स स्टेप चाहिए होते हैं और मुझे सर को बोलना नहीं पड़ता है सर आटमाटिक समझ जाते हैं और मैं हाँ जोड करके एंको बहुत थैंक्स बोलना कि क्योंकि मैं तेल्गू हूँ दक्षण से हूँ और 17th BFA में मुझे as a best debut का अवार्ड मिला था उसके लिए बहुत थैंक्स बोलना मुझे मानूभी नहीं था कि मुझे अवार्ड मिलेगा और जब मैं नॉमिनेशन पे कि सर मुझे भी करना है करना है करना है so now I got a chance to perform मतलब एक मीडियम क्लास से मैं आता हूँ मेरे घर में कोई भी स्टाइन को है नहीं और मैं बहुत ही शर्मीला टैपक लडगा हूँ और इनों सर ने मेरे चीजों को समझा और मतलब उपर वाले से यह महीं बोलना चाहता कि इन्होंने मेरे लिए इतना बड़ा यह दिया कि मैं perform करने जा रहा है यहां पर और आपस और मेडिया वालों भी बहुत धन्यवार जो हमेशा मतलब साहते हैं अच्छित इमोशनल हो गया है अच्छा बहुत अच्छा है बहुत अच्छा नहीं है मतलब इमोशनल तो मैं अच्छा बहुत बहुत बड़ा जाते हैं तो आटोमेटिक कहा जाया तो इमोशन और दिल की बाते निकलती हैं कि अच्छा बड़ा है मतलब क्या मैं कितनी भी ताजिफ करूगा और मैं पार्टिपेट करने जा रहा हूं तर आप्सवरा करश्वची करते जाना है आपकी कोई रिलीस फिल्प है इस साल मेरी दो मूवी आ रही है एक है वर्ड वैट की है एक परिंदा मही जी है उसमें और एक आ रही है नजरिया लड़ा की क्या सभाव इश्यात्र पिषयं आप संण नेंड अधिक करूझा नियुक्तbuild डेश भिहार और अधर God करों कि प्रें को मैं जए धर में टियाटर तर में लोग थ्यूक चाहि है नहांने डेशिटव में जाए जवां को संमान दें अधिक अधिक करें दो लोगों तक हमारे कलाकार पहुंचे और उनका इंटर्टेंटमेंट करें और उनसे अब एक्छा रखते हैं कि हमारे कलाकारों को भी सम्मान दे और थीटर तक जरूर पहुंचे और मेरी सुबकामना है हमारे प्रदेश के लिए हमारे भासा के लिए हमारे कला संस्कृति के लि यह सभी के लिए हैं जो हमंग करता है डारेक्ट इंडारेक्ट। उसको हम должна हैं हमारि यह तो होता प्रेक्ट नहीं करते हैं टिकट वाला सिस्टम नहीं है गाते हैं अस Almट श़िए बातको तो उसका क्या लगता है कितना फाइदा मिलेगा जो भूझपुरी इंडस्ट्री यह स्पेशलियों को नहीं अगर हम करते हैं कि यह तीनों सांसद कि किसी कारे में लग जाएंगे कि यह काम भूझपुरी इंडस्ट्री के लिए करना है तो असंभव नहीं है तीनों अपने आप में बहुत सक्षम है रभी जी हैं मनोज जी हैं दिनेज जी हैं और हमेशा करते रहते हैं हम क्या कहें रभी जी को रभी जी ने फ्रस्ट यर से जो कुकार किया मेरे साथ, कहना अच्छा नहीं लगेगा, यह normal व्यक्ति कि तरह रभी जी काई vr जी 10-12 वर्स तक टो परॉम किये, दिनेज जी 10 वर्स से continue perform कर रहे हैं तो इस लुग बहुत-बड़ा सहयोग रहा है एक normal व्यक्ति कि तरह कलाकार कि तरह आते थे हिघर जब सपोर्ट करते हैं बहुत बड़ा उतान सब्लों ने दिया है कौन इस मंच में नगमा जी बागिसरी जी कुनिका जी मुझे लगता कौन इस मंच को परफॉर्म से सजा नहीं है सयोग नहीं किया है अनि गिनत हिंदी और टीले विजन के लोग बहुत सपोर्ट किया है तब जाक का सवाल बहुत अच्छा है हमेशा नए लोगों को यूद के लोगों को मौका मिलना चाहिए तो जब तक नए मौका नहीं मिलेगा तब तक वो कैसे सरवाइब करेंगे तो बहुत अच्छी बात है उन लोग सपोर्ट करते हैं और करना चाहिए और भी आगे आके करना चाहिए और मैं स्वयम कोशिज कर रहा हूं कि लोगों को जो कई सालों से प्रयास में थे बहुत सारी चीजों के वो चीज मैं कैसे उनके साथ सहयोगी बनके पूरा करूं मैं भी खुद कोशिज कर रहा हूं अब रोटी जब अभी अवार्ड शोस होते हैं उनकी निश्वक्षता को लेकर अकसर लोग सवाल पढ़े करते हैं कई लोग है जो कहते हैं जिने नहीं मिला शायद थो थोड़े से नाराज होते हैं कई बाद पक्षपात के भी आरोप रखते हैं इन आरोपों के जवाब में क्या कहते हैं कि कौन सी ऐसी प्रांपरेंसी है जो आपके पास है बाकि लोग के पास नहीं है कि सर मैंने हमेशा इम लब यह मैं इमस्टनल और दिल की बात बोलना चाहूंगा मैंने अपने जीवन में ये बीस वर्सों में इतनी समस्याइज जेली है इतनी कह नहीं सकता हो ब लेकिन अंजाने में कोई कहा जार अगर्ट वई नहीं सब्सक्राइब लेकिन आपको विनोत गुप्ता मोरें पटा ही नहीं है अच्छाई या पुराई जो भी लेकिन उसामने फोन आने के बाद कि रो दुएरा फोन नहीं यह यह भी हमने दिन देखे है और रहा सवाल इम में उसको बंद कर दूंगा लेकिन यह काम नहीं करूँ मुहबब में प्रेशाइज होता नहीं अपना बेटा भी प्रेशाइज करता है मेरे मेरे चाचा भी कर सकते प्रेशाइज तो कोई ऐसा भी हो सकता है सबसे बड़ी खुशी की बात यही है कि मैं गीनोच सर के एवार्ड में परफॉर्म कर रहा हूं और कई सालों से मैं इस इंडस्टी में हूं और मैं बहुत अपने आपको खुशाल मानता हूं कि जब यह मंच मुझे मिलता है तो मुझे वो ताकत और सकती मिलती है कि मैं उसका बखान नहीं कर सकता साथ मैं उसी के लिए रियासल करता हूं कई दिनों और फिर पुरी इंडस्टी के सामने परफॉर्म करता हूं मैं धन्यबाद करूंगा बोजपुरी फिल्म एवाड को कि इसी तरह नए जनरेशन और नए कलाकार जो आ रहे हैं इस मंच को छूपाते हैं और अपना परफॉर्म इंडस्टी को दिखा पाते हैं ठीस के साथ परफॉर्म कर रहे हैं इसे लाइक परफॉर्म क किसके साथ साथ हां सर ने जो टीम ने डिशाइट किया मैं और रादा सिंग्जी हैं और कुछ मेडली शौंग है हमारे फिल्मों के मिक्स और संजय कुब बे मास्टर जी हैं यूदि हमें रियाच्टव करा रहा है जी सर आप क्या तो पुलना चाहेगे इस अबार करना है अबार तो आपी शाल से अबार करता है जिए सर और ए मुझ को चोटा को बड़ी बात दोगा में बांकि जो मुझ जो यह अबार का जो है अभी सार ने मुझे बोला, असी जा मुझे नियू जर्वेशन हैं, जैसा अमरीज भाई यह है, श्वयद है, नियू जर्वेशन का पुन चांज देना है, और इन पू कब अपने सपोर्ट करें, तो अभी आम लोग सब नियू जर्वेशन के जिसेज में आरे जो, अभी निय नियू कमल नटकी, नियू कमल लोग सब्सक्राइब, तो अभी बच्चे लोग कर रहा है, तो और यह ऐसा मंच है, विनुक सरकार, मुझे कोई चीज के लिए कमी नहीं कर दो, मुझे फ्रीज होना है, मासे जी आपने जो करना है, मुझे बहुत आइवार्ट का ओफार है, म मासे जी में आवार्ट करके दो, जो आप विनुक जी का करता है, विसा हमारा भी करके दो, तो मेरे को वो माजा नहीं आता है, मतलब फिर वो इस समझ में आता है, क्या हो रहा है, क्या है तो इसके लिए में बहुत कमी करता, मुझे बता करना है, तो नंबर होने आवार्ट क करने हैं तो मज़ा आता है कि इंड़स्टी को ने जानदा हमारे भीनुप गुटास करों कि अच्छे से बढ़ें तक और यह मंच पर अच्छे जो लोग बुलता है मुझे कराओ मुझे कराओ काफी लोग का फोन गोन आता है मुझे करो करो किसको मुझे कराओ मेरा भाई बेटा है क्या बले आपने बहुत बहुत सुंदर बहुत सुंदर सफर रहा देखिए वोच्परी फिल्म अबाट जवान हो गया बेटा बड़ा हो गया अठारा साल का हो गया अब इससे बड़ी कुचिक बाद क्या होता है चलते चलते बिना तगमगाय बिना गिरे और इसके बाद भी 18 साल कंप्लीट कर लिया तो इससे बड़ा हमारे लिए गवरा और खुशी बात क्या हो सकता है उसके लिए मैं सबसे ज़्यादा मीडिया लोग को धन्मा देता मीडिया ने जो उस दौर की मीडिया थी और इस दौर की मीडिया सब लोग ने दिल से साथ दिया हिंदुस्तान का कोई ऐसा मीडिया ने जो ए आदा आदा गंटा 40-40 मिटर मिनेट ना दिखाया हो मेरे पास सब रिकॉर्ड है चाहे आज तक हो चाहे जी न्यूज हो चाहे फिल्मी हो चाहे सारा रहा हो चाहे इंडिया टीबी हो चाहे आज के दौर की मीडिया आप जैसे ल लेना नहीं देना ने काम शुरू हो गया जब उनको आशकता है तब मैं उस चीज को पूरा कर देता हूं तो जो मेरे पास जुड़ा था आज 10 साल पहले 15 साल पहले वह आज भी मेरे साथ टेकनिकल टीम काम कर रही है लगवा किन में दिल में इस साथ नोने हुई है सब्तरह करी फिल्में है उसमें दो आउट हुई है 15 फिल्में आई हुई है रेज में है